नमस्कार, मैं sandeep ray, channel sales consultant, corporate trainer and motivational speaker, और आज मैं डिस्कस करूंगा एक बहुत ही यूनिक टॉपिक के बारे में, that is market operating price. आप में से बहुत सारे बिजनेसमैन जो कमोडिटी में डील करते हो उनके लिए market operating price is very very important. So we will discuss in detail how is MOP different from MRP और इसके डायनामिक्स क्या-क्या होते हैं। Before that I request all of you to please subscribe to the channel, bell icon को क्लिक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, so that you get your notification on time. शुरू करने से पहले मैं एक गुड न्यूज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, if you bear with me for 1 minute. Good news ये है कि पिछले हफ्ते हम लोगों ने 40 FMCG startups and FMCG working professionals को हम लोगों ने अवार्ड किया with the FMCG के बादशाह crown, which is basically a training program, 10 week long training program, जिसमें हम लोग FMCG sales and distribution के बारे में सब कुछ डिटेल में उनको ट्रेन करते हैं। So that got over and we did a good award ceremony which was done quite successfully. So ये आप लोगों के सपोर्ट के बगैर नहीं होता। So thanks a lot for your support, क्योंकि आप लोग चैनल को इतना पसंद करते हो और ये ट्रेनिंग, अ, कॉन्सेप्ट्स को इतना पसंद करते हो, that is the reason why we were able to do this program and present this program to you. Now starting with the topic for today, that is market operating price. देखिए, जब हम कमोडिटी में डील करते हैं तब हम Market Operating Price के बारे में ज्यादा सुनते हैं। कमोडिटी वो प्रोडक्ट्स होते हैं जो लूज बिकते हैं, खुले में मिलता है और बाकी दूसरे प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग में उसका यूज होता है। जैसे कि राइस मतलब, अ, चावल, व्हीट मतलब गेहूं, एडिबल ऑयल जो हम लोग खाने के लिए तेल यूज करते हैं उसको एडिबल ऑयल कहते हैं, पल्सेस जैसे दाल हो गया, एंड स्पाइसेस मसाला। तो ये सारा चीज जो है ये एक टाइप का कमोडिटी है जो कोई भी ग्रोसरी के दुकान में आपको मिल जाएगा। वैसे commodities में तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, but these are certain regular item products जो कोई भी ग्रोसरी के शॉप में आपको मिल जाएगा। अब जब भी ग्रोसरी दुकान में आप एंटर करोगे तो आपको इस टाइप का एक वेइंग मशीन दिखेगा। देखिए यहां पे दुकानदार बैठा हुआ है, सामने उनका वेइंग मशीन है और ये वेइंग मशीन में वो चीजों को तोल के बेचता है। अब जो पैक्ड प्रोडक्ट्स है उनको तो तोलने की जरूरत नहीं है, बट जो लूज प्रोडक्ट्स है, जैसे अगर लूज राइस खरीदते हैं, अब देखिए जो मार्केट है हमारे इंडिया में लूज का ही ज्यादा है। जैसे edible oil 60% of the market is, more than 60% is loose. Rice में भी बहुत ज्यादा मार्केट शेयर लूज का ही है। सारे में जितने भी कमोडिटी प्रोडक्ट्स है लूज का ही स-, बहुत ज्यादा मार्केट शेयर है। स्पाइसेस में भी वैसा ही है। Market Operating Price कैसे डिटरमाइन किया जाता है? Market operating price is determined by the changes in demand and supply.
ये डिपेंड करता है डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर। आपने सुना होगा कभी फार्मर्स कहते हैं कि भाई इस चीज़ का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हुआ, उस हिसाब से उनको रेट नहीं मिला मार्केट, मतलब सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है, तो रेट गिर गया, मतलब market operating price is low. Now किसी चीज़ का हो सकता है कि सप्लाई कम है बट डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो market operating price will increase. So it is very important that the retailer on a day to day basis keep tracks of the market operating price. और ये प्राइस कहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है? देखिए, जैसे कि मैं आपको एक स्मॉल example देता हूँ, वैसे तो उनको पता चल जाता है because they are in the market, but मैं आपको स्मॉल example देता हूँ। ये एक मनी कंट्रोल Website है, इसके ऊपर आप जाओगे तो आपको देखोगे कि कमोडिटी का प्राइसेस दिया गया है। ऐसे बहुत सारे commodities है, ये एक example के हिसाब से मैंने दिखाया है। सो हियर ये जो प्राइस है डे टू डे बेसिस में चेंज होता रहता है। आप न्यूज़ चैनल के नीचे भी देखोगे ऐसे टिकर ऐसे करके जाता रहता है जिसके ऊपर कमोडिटी का प्राइस लिखा गया है। So that is also the market operating price, कि आज का प्राइस क्या है। So there are different ways in which you can find out the market operating price and basis that the retailer determines कि किस रेट पे उनको आगे ग्राहकों को बेचना है। So this was about the market operating price. Hope you like this video. Please don't forget to like, share and subscribe, and I'll be back with more videos. Thank you.